असंभव को संभव बना देगा नींबू का ये उपाय। अगर आप किसी से प्रेम करते हैं और वो आपको नहीं मिल पा रहा, या आप किसी मनचाही स्त्री को अपना जीवन साथी बनाना चाहते हैं, तो दोस्तों आप ये नींबू लेकर उपाय कर दो, प्यार आपके कदम चूमेगा। Chanakyaniti चाणक्य द्वारा रचित नीति ग्रंथ है, जिसमें जीवन को सुखमय और सफल बनाने के लिए उपयोगी सुझाव दिए गए हैं। इस ग्रंथ का मुख्य विषय है मानव समाज को उसके जीवन के हर एक पहलू की व्यवहारिक शिक्षा देना। नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे youtube channel में। आइए जानते हैं चाणक्य की कुछ ऐसी ही नीतियाँ जो जीवन में किसी न किसी मोड़ पर काम आ सकती हैं। दोस्तों, चाणक्य जी अपनी एक नीति में कहते हैं कि नींबू ही वो एक ऐसी चीज़ है कि चारों दिशाओं की शक्तियों को समेटे हुए है और आप इसे कई तरीके से भी यूज कर सकते हैं। अगर आप नया घर, नई दुकान या नया कारोबार करते हैं तब भी आप नींबू मेन गेट पे टांगते हैं। इसलिए आज मैं आपको नींबू का एक ऐसा Vashikaran बताने वाला हूं जिसे अपनाकर आप किसी भी स्त्री या पुरुष को अपने वश में कर सकते हैं, क्योंकि नींबू बहुत ही शक्तिशाली होता है। ये निगेटिविटी यानी कि नकारात्मक ऊर्जा को निकाल देता है और, और सकारात्मकता आपके पास लाता है। तो दोस्तों, ये उपाय क्या है, आपने इसे कैसे करना है, ये जानने के लिए वीडियो में अंत तक बने रहें। वीडियो को एक प्यारा सा लाइक कर दें और अगर आप हमारे youtube channel पर नए हैं तो चैनल को भी subscribe करके बेल आइकन दबा लें। दोस्तों, अगर आप भी मेरी तरह भगवान श्री कृष्ण खाटू श्याम मुरली वाले से प्रेम करते हैं तो कमेंट बॉक्स में राधे राधे जय श्री कृष्णा अवश्य ही लिख दें, ताकि भगवान श्री कृष्ण आपकी हर मनोकामना पूरी करे। दोस्तों, बढ़ते हैं वीडियो की ओर और बताते हैं कि आपने ये उपाय करना कैसे है, क्या करना है। दोस्तों, इससे पहले ध्यान दें, अगर आप किसी गलत मकसद के लिए इसका यूज करते हैं तो आपका उल्टा नुकसान हो सकता है। कोशिश करें या आप सच्चे प्यार के लिए ही इसका उपयोग करें, क्योंकि दोस्तों सच्चे प्यार के लिए जो व्यक्ति अपनी जान न्यौछावर करके कुछ भी करता है तो उसका प्यार उसे लौटाता है, उसे भगवान सारी खुशियां दे देता है। और अगर कोई व्यक्ति किसी का दिल दुखाने की कोशिश करता है या किसी को ठेस पहुंचाने की कोशिश करता है तो ऊपर वाला भी उसका साथ छोड़ देता है। तो मेरे प्यारे प्यारे भक्तों, आप भी ऐसा ना करें, आप भी किसी का दिल ना दुखाएं, किसी के दिल को ठेस ना पहुंचाएं, किसी की आत्मा को दुखी ना करें, क्योंकि अगर आत्मा दुखी हो जाती है तो परमात्मा भी दुखी हो जाता है। तो दोस्तों, बढ़ते हैं वीडियो की ओर। आपको एक नींबू लेकर और चार लौंगें लेनी है दोस्तों, यानी कि दोनों वस्तु आप अपने पास रख लें और नींबू में ये लौंगें आप चारों दिशाओं में उसके अंदर डाल दें, यानी कि जिस तरफ से नुकीली होती है थोड़ी सी, उस तरफ से आप नींबू में डाल दें, यानी कि नींबू में घुसा दें।
जैसे आप एक लौंग घुसाएं तो उसके सामने दूसरी, पीछे की तरफ, फिर ऊपर, फिर नीचे, यानी कि चारों दिशाओं में आपने एक एक लौंग इसके अंदर डाल देनी है। दोस्तों, इस उपाय में ना किसी मंत्र की ज़रूरत है, ना किसी तंत्र की ज़रूरत है। आपको सिर्फ यही करना है और इसे करने के बाद में इस पर थोड़ा थोड़ा लौंग के फूल पर सिंदूर लगा देना है, क्योंकि दोस्तों अब आपने चारों दिशाओं घेर ली हैं, यानी कि चारों दिशाओं के देवता आपकी सुनेंगे, जो आप बोलेंगे वो आपकी सुनेंगे। अब आपको नींबू अपने हाथ में रखकर, दाएं हाथ में नींबू रखकर, बाएं हाथ नीचे से सपोर्ट में रखकर बैठ जाएं और आंखें बंद करके ऊपर वाले से आराधना करनी है, प्रार्थना करनी है, हे दशकपाल, हे चारों दिशाओं के मालिक, मुझे मेरा प्यार दिला दे, चाहे किसी भी दिशा से सही, किसी भी दिशा से सही, मुझे मेरा प्यार दिला दे। वह आपकी ज़रूर सुनेगा, क्योंकि आपने उसे जकड़ रखा है, आपने उसे बांध रखा है। दोस्तों, प्यार तो क्या, आप जो मांगोगे उस समय वो आपको मिल जाएगा। आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, राधे राधे।